स्वागत है आप सभी का hollywoodexplained टीवी में। तो आज जिस मूवी को मैं एक्सप्लेन करने वाला हूँ उस मूवी का नाम है कोल्ड स्किन। मूवी में हमें बहुत साल पहले का टाइम दिखाया जाता है और हमें एक लड़के फ्रेंड को दिखाया जाता है जो कि एक वेदर ऑब्जर्वर होता है, यानी कि मौसम का हाल बताने वाला। उन लोगों की सरकार एक आइलैंड के मौसम के बारे में पता लगवाना चाहती थी, तो इसी काम के लिए वो फ्रेंड को चुनते हैं ताकि उसे वहाँ भेजकर एक साल का मौसम पता लगाया जा सके। और अब फ्रेंड को एक शिप के जरिए उस आइलैंड पर छोड़ा जाता है। फ्रेंड का काम यह था कि उसे अपने गवर्नमेंट को वहाँ के मौसम का हाल चाल देते रहना है। और अब उसका घर सेट किया जाता है जहाँ पर उसे पूरे एक साल तक रहना था और उसे वहाँ से एक लाइट हाउस नजर आता है। फिर शिप का कैप्टन और वो लाइट हाउस के पास पहुंचते हैं और अंदर जाकर देखते हैं तो वहाँ पर एक आदमी होता है जो कि लाइट हाउस में ही रहा करता था। उसका नाम ग्रूनर था। शिप का कैप्टन उस आदमी से पूछता है कि यहाँ पहले जो लड़का आया था जो मौसम का हाल बताया करता था वो कहाँ पर है, क्योंकि हमें उसे अपने साथ वापस ले जाना है। वो आदमी उन्हें बताता है कि उसे कोई बीमारी हो गई थी जिसकी वजह से वो मर गया। कैप्टन उससे पूछता है कि उसकी डेड बॉडी कहाँ पर है, तो वो उसे कहता है कि वो बीमारी की हालत में एक बार कहीं बाहर गया था जिसके बाद वो कभी वापस नहीं आया। हो सकता है कि वो पानी में डूबकर मर गया। और फिर वो कैप्टन वहाँ से चले जाते हैं, लेकिन जाने से पहले वो फ्रेंड को अपनी गन देते हैं और कहते हैं कि इस आइलैंड पर खतरा हो सकता है, तुम अपना ध्यान रखना। और अब हम देखते हैं कि फ्रेंड वहीं पर मौजूद घर के अंदर आ जाता है। वहीं पर उसे पिछले वेदर ऑब्जर्वर की डायरी मिलती है और साथ ही साथ अजीबो-गरीब क्रिएचर्स की भी। फ्रेंड को लगता है कि शायद वो अकेला रहता था इसलिए उसने ऐसा स्केच बनाया होगा। ये कहकर फिर वो सो जाता है और अगली सुबह से वो अपने काम पर लग जाता है। और अब उस रात फ्रेंड बैठा होता है कि तभी उसे महसूस होता है कि जैसे उसके दरवाजे के पास कोई है। वो दरवाजे के पास जाता है तो कोई दरवाजे के नीचे से अपना हाथ अंदर कर रहा होता है। वो किसी अजीब जानवर का हाथ लग रहा था। ये देखकर फ्रेंड डर जाता है और नीचे बेसमेंट में चला जाता है। वो सारी रात वहीं पर रहता है और सुबह उठ के अपने घर से बाहर आ जाता है तो उसे अजीब फुटप्रिंट्स मिलती है जो कि उसके घर से बाहर होते हुए समुद्र की तरफ जा रहे थे। फ्रेंड को कुछ समझ नहीं आता तो वो लाइट हाउस में जाता है ग्रूमर के पास, लेकिन ग्रूमर उसके लिए दरवाजा नहीं खोलता और बोलता है कि तुम्हें उन लोगों के साथ ही वापस चले जाना चाहिए था। फ्रेंड जानता था कि वो क्रिएचर्स जो कल रात उसके घर आए थे वो वापस जरूर आएंगे उसे ढूंढने के लिए, तो वो अपने घर के बाहर लकड़ियों से बाउंड्रीज बना देता है और वो घर के अंदर आके देखता है तो उसे एक राइफल और ढेर सारी बुलेट्स मिलती है। इसकी वजह से उसे थोड़ा हौसला मिलता है और वो अब तैयार रहता है। जैसे ही रात होती है वो क्रिएचर्स दोबारा आने लगते हैं और फ्रेंड उन पर फायरिंग शुरू कर देता है, लेकिन वो क्रिएचर्स बहुत ज्यादा थे तो इसलिए फ्रेंड अपने घर के बाहर लकड़ियों वाली बाउंड्रीज पर आग लगा देता है ताकि वो बाउंड्रीज को क्रॉस ना कर सके, लेकिन इसकी वजह से उसके दरवाजे पर भी आग लग जाती है। फ्रेंड डर जाता है कि कहीं वो भी आग से ना जल जाए, तो वो भी अपने घर से बाहर आ जाता है और देखता है कि आग की वजह से वो सारे क्रिएचर्स वहां से जा चुके हैं। और अब फ्रेंड का सारा घर जल रहा था और ये एक पत्थर के पास बैठकर ये सब कुछ देख रहा था। सुबह होती है तो वो देखता है कि ग्रूनर पानी भरने बाहर आया है और तभी फ्रेंड के पास एक क्रिएचर आ जाती है। वो समझता है कि शायद ये मुझ पर अटैक करने आई है, तो इसलिए वो उसके ऊपर गन पॉइंट कर देता है, लेकिन तभी ग्रूनर वहाँ आता है और उसे कहता है कि इसे छोड़ दो, ये तुम्हें नुकसान नहीं पहुंचाएगी। और इसके बाद ग्रूनर उस क्रिएचर को अपने पास बुलाता है तो क्रिएचर भी उसके पास चली जाती है। और फिर ग्रूनर फ्रेंड को कहता है कि तुम चाहो तो मेरे साथ लाइट हाउस पर रह सकते हो। वो क्रिएचर भी ग्रूनर के साथ उसी लाइट हाउस में रहती थी। ग्रूनर फ्रेंड को बताता है कि एक बार इस क्रिएचर ने मुझ पर हमला करने की कोशिश की थी, लेकिन मैंने इसे अच्छे से ट्रेन किया और अब ये बिल्कुल पालतू है, यानी कि ये मेरे पेट की तरह मेरे साथ रहती है और मेरी हर बात मानती है। फ्रेंड ग्रूनर को कहता है कि तुम चाहते तो मेरे शिप के साथ वापस जा सकते थे, लेकिन तुमने ऐसा क्यों नहीं किया? हालांकि तुम्हें ये सब कुछ पता भी है। ग्रूनर कहता है कि मैं उस दुनिया में नहीं जाना चाहता, यहाँ मेरी अपनी दुनिया है, यहाँ का किंग हूँ मैं और अब मेरा दिल भी यहाँ लग गया है। तो फ्रेंड उसे कहता है कि ठीक है, तुम यहीं पर रहो, लेकिन जैसे ही कोई शिप आएगी तो मैं उसे इशारा दे दूंगा कि कोई मुझे भी अपने साथ ले जाए। फिर ग्रूनर उसे बताता है कि यहाँ कोई शिप नहीं आएगी, कभी-कभी ऐसा होता है कि कोई बाहरी जहाज यहाँ पर आ जाए और उसी में से एक तुम लोगों की शिप भी थी जो कि एक साल के बाद ही अब आएगी। ग्रूनर उसे कहता है कि तुम परेशान ना हो, ये क्रिएचर्स दिन में कभी हमला नहीं करते, सिर्फ रात में ही आते हैं, तो बस तुम्हें रात में ही अपनी थोड़ी हिफाजत करनी होगी, मैं भी तो यहाँ रह रहा हूँ। अब रात में ग्रूनर उस क्रिएचर को छत में छोड़ आता है, तो अब वो क्रिएचर बहुत अजीब तरीके से रोने लगती है। उसकी आवाज सुनकर उसके साथी क्रिएचर्स भी वहाँ आने लगते हैं और लाइट हाउस पर हमला करने लगते हैं। तो ग्रूनर उन पर फायरिंग करने लगता है और फ्रेंड से भी कहता है कि तुम भी शूट करो, लेकिन वो ऐसा नहीं कर पाता और बेहोश हो जाता है। दूसरी तरफ ग्रूनर सारी रात उन क्रिएचरों से लड़ता रहता है और सुबह होने पर फ्रेंड को जगा कर कहता है कि उठो, तुम्हें अगर यहाँ रहना है तो तुम्हें काम करना होगा, इन क्रिएचर से लड़ना होगा, अपने अंदर थोड़ा हिम्मत लाओ। और वो फ्रेंड को फिर पानी लाने बाहर भेज देता है। जब वो पानी लेकर वापस आता है तब वो देखता है कि ग्रूनर और वो फीमेल क्रिएचर इंटीमेट हो रहे हैं। ये देखकर फ्रेंड को काफी अजीब लगता है और फिर वो तीनों खाना खाने लगते हैं। और जब रात होती है तो वो क्रिएचर्स फिर से आने लगते हैं और अब फ्रेंड भी उन पर शूट कर रहा था। ये देखकर ग्रूनर उसे वहां अकेला छोड़कर अंदर आ जाता है और फ्रेंड अब सारी रात फायरिंग करता है और उन क्रिएचरों से अकेला लड़ता है। सुबह हो जाती है और ग्रूनर देखता है कि अब फ्रेंड ने बहुत सारे क्रिएचर को मार दिया है और बहुत दिन बीत जाते हैं पर वो क्रिएचर्स यहाँ नहीं आते। फिर फ्रेंड ग्रूनर से कहता है कि हो सकता है कि वो अब हमसे डर चुके हैं और अब वो यहाँ नहीं आने वाले, क्योंकि ये जान चुके हैं कि हम इनका मुकाबला आसानी से कर सकते हैं। तब ग्रूनर कहता है कि नहीं, हमने उन्हें मारकर उनकी आबादी कम कर दी है और वो अभी अपनी जनरेशन बढ़ा रहे हैं और फिर वो हम पर अटैक करेंगे। इसी दौरान हम देखते हैं कि वो क्रिएचर जो इनके साथ रह रही थी, फ्रेंड को उस पर तरस आने लगता है कि वो अपने फैमिली से दूर रह रही है। फिर वो उसका एक नाम रखता है, एनरिस। अब काफी रातें गुजर चुकी थी पर उन क्रिएचर्स का कुछ अता पता नहीं था, तो ये लोग सोचते हैं कि अब वो क्रिएचर्स इन पर हमला नहीं करेंगे, तो वो लोग बैठकर आराम से चेस खेलने लगते हैं। और आज रात इन लोगों ने लाइट हाउस के बाहर लाइट ऑन नहीं की थी, लेकिन तभी बहुत सारे क्रिएचर्स इन पर अटैक कर देते हैं। उस हमले में ग्रूनर का पाँव जख्मी हो जाता है, लेकिन कैसे ना कैसे करके ये लोग अपनी जान बचा लेते हैं। फिर अब वो फीमेल क्रिएचर यानी कि एनरिस ग्रूनर का पाँव चाट कर उसे ठीक करने लगती है, क्योंकि उसके मुंह यानी कि उसके सलाइवा में ऐसी चीजें थी जिससे किसी भी चोट को ठीक किया जा सकता था। एक दिन फ्रेंड समुद्र के किनारे खड़ा होता है कि तभी उसे एक शिप दिखाई देती है, तो वो जल्दी से भागकर अपनी फ्लायर गन लेकर आता है ताकि वो शिप को सिग्नल दे सके कि उसे मदद की जरूरत है। लेकिन इससे पहले वो फ्लायर गन चला पाता कि तभी ग्रूनर उससे फायर गन छीन लेता है, क्योंकि वो नहीं चाहता कि कोई यहाँ पर आए। लेकिन फ्रेंड जल्द से जल्द यहाँ से बाहर निकलना चाहता था। फिर इन दोनों में लड़ाई होने लग जाती है। फ्रेंड उसे कहता है कि तुमने मुझे क्यों गन चलाने नहीं दी, और ये देखकर एनरिस भी ग्रूनर पर गुस्सा करने लगती है, तो जिससे ग्रूनर को भी काफी गुस्सा आता है और वो एनरिस को मारने के लिए आगे बढ़ता है, लेकिन एनरिस वहां से भाग जाती है। बाद में जब एनरिस को पता चलता है कि फ्रेंड यहाँ से जाना चाहता है तो वो उसे एक जगह पर ले जाती है जहाँ पर एक पुरानी शिप होती है। फ्रेंड शिप को देखकर काफी खुश हो जाता है। फिर ग्रूनर के पास जाकर ये सब कुछ बताता है, तो ग्रूनर कहता है कि मुझे इस शिप के बारे में पहले से पता था। ये बताता है कि ये मिलिट्री वालों का जहाज था और जब वो लोग यहाँ आ रहे थे तो उन क्रिएचरों ने उन सभी पर हमला कर दिया और उन सभी को पानी के अंदर खींच लिया और उन्हें आइसलैंड पर आने का मौका ही नहीं मिला। मुझे इनके शिप से कुछ डायनामाइट यानी कि बॉम्ब मिले थे, लेकिन वो सब के सब खराब हो चुके थे। तो फ्रेंड ग्रूनर से कहता है कि चलो उस शिप की जाकर तलाशी लेते हैं, हो सकता है कि हमें कुछ वहाँ पर मिल जाए। पर ग्रूनर कहता है कि यार मुझे कोई इंटरेस्ट नहीं उन क्रिएचरों का खाना बनने में, तो तुम अकेले ही जाओ। लेकिन फ्रेंड कहता है कि बस तुम बोट के ऊपर ही रहना और ऊपर से ही ऑक्सीजन पंप करते रहना, पानी के अंदर मैं खुद जाऊंगा। और सोचो कि हमें अंदर डायनामाइट मिल जाता है तो हम एक बार में सारे क्रिएचर को मार सकते हैं। लेकिन ग्रूनर बात मानने को तैयार ही नहीं होता। और अब अगले दिन समुद्र के अंदर एनरिस होती है और फ्रेंड भी वहीं पर होता है, तो वो दोनों एक साथ समुद्र में नहाने लगते हैं। ग्रूनर भी ये सब छुप कर देख रहा होता है और उसे जेलेसी होने लगती है कि इससे क्यों इसकी इतनी दोस्ती हो रही है। फिर जब फ्रेंड वापस लाइट हाउस आता है तो ग्रूनर उससे कहता है कि ठीक है, मैं उस शिप में तुम्हारे साथ जाने के लिए राजी हूँ। और अब वो दोनों उस तरफ जाने लगते हैं। फिर फ्रेंड ग्रूनर से कहता है कि अगर मैं रस्सी को तीन बार खींचूं तो तुम समझ जाना कि मुझे तुम्हारी जरूरत है। अब फ्रेंड समुद्र के नीचे चला जाता है और किस्मत से उसे वहाँ पर बहुत सारे बॉम्ब मिलते हैं। फिर वो जल्दी जल्दी उन बॉक्सेस को ऊपर भेजता है और तभी वहाँ पर उन क्रिएचर्स के बच्चे आ जाते हैं। ये देखकर फ्रेंड डर के नीचे गिर जाता है और तीन बार रस्सी खींचता है, ये सोचकर कि शायद ग्रूनर उसे ऊपर खींच ले। लेकिन ग्रूनर जानबूझकर उसकी मदद नहीं करता, वो उसे बचाना नहीं चाहता था। तो फ्रेंड खुद ही अपनी मदद करता है और अपना ड्रेस खोलकर पानी के ऊपर आने लगता है और फिर वो लोग डायनामाइट लेकर वहाँ से चले जाते हैं। लाइट हाउस पहुंचकर वो दोनों सारे डायनामाइट को लगा देते हैं, लेकिन बुरी बात यह होती है उसके एक हफ्ते तक कोई भी क्रिएचर नहीं आता। और हम देखते हैं कि इस आइलैंड पर सर्दियां भी बढ़ने लगी थी, चारों तरफ बर्फ ही बर्फ थी और ग्रूनर चाहता था कि इससे पहले वो सारे क्रिएचर्स को मार डाले, इसलिए वो हर वक्त एक्टिव रहता था कि कब वो क्रिएचर्स आए और कब वो ब्लास्ट करते। और अब यहाँ पर ग्रूनर को बहुत गुस्सा आता है कि वो क्रिएचर्स आखिर उनके साथ कौन सा खेल खेल रहे हैं। इस बात का गुस्सा निकालने के लिए वो उस फीमेल क्रिएचर के पास जाता है और उसे मारने लगता है। तो फ्रेंड उसे पीछे से रोक देता है। ग्रूनर काफी जेलस था कि इन दोनों में इतनी अच्छी दोस्ती क्यों हो गई। ग्रूनर कहता है कि आज रात जैसे ही क्रिएचर आएंगे तो मैं उन सभी को मार डालूंगा। रात होने पर फ्रेंड लाइट हाउस के नीचे ही रहता है ताकि वो इन क्रिएचर्स को देख सके। वहीं पर ग्रूनर उस क्रिएचर को छत पर ले जाता है और कहता है कि चिल्लाओ, रो, ताकि तुम्हारी आवाज सुनकर वो क्रिएचर्स आ जाए। और इसी के साथ वो रोने लगती है और ऐसा ही होता है। बाकी के क्रिएचर्स भी वहाँ आने लगते हैं। आते ही नीचे खड़े फ्रेंड पर अटैक कर देते हैं। फ्रेंड जैसे तैसे अपनी जान बचाकर लाइट हाउस के ऊपर चला जाता है और इसी के साथ ग्रूनर उस डायनामाइट को ब्लास्ट कर देता है, जिसकी वजह से सारे क्रिएचर्स मारे जाते हैं। लेकिन फिर वो दोनों भी बहुत ज्यादा जख्मी हो चुके थे। फिर वो जब एनेरिस को ढूंढते हैं तो वो वहाँ पर नहीं होती, वो वहाँ से जा चुकी होती है। और अगले दिन हम देखते हैं कि एनेरिस और बहुत सारी क्रिएचर्स वहाँ पर आए हैं। यहाँ पर फ्रेंड को एहसास हो जाता है कि ये लोग कभी लड़ना नहीं चाहते थे, ये तो बस पीस चाहते थे, सिर्फ आजादी। लेकिन ग्रूनर की वजह से, क्योंकि वो इन्हें मारना चाहता था, इसलिए ये भी उस पर अटैक करते थे। तभी वहाँ पर ग्रूनर आ जाता है और अपनी गन एनेरिस पर पॉइंट कर देता है और कहता है कि अंदर जाओ। लेकिन एनेरिस के अंदर बहुत गुस्सा था क्योंकि इसने उन क्रिएचर्स को मारा था, तो इसलिए वो उसकी बात नहीं मानती और उसे गुस्से से देखने लगती है। ये देखकर ग्रूनर को यकीन नहीं आता और पागलों की तरह बड़बड़ाने लगता है कि ये क्या हो गया। और इसी के साथ वो लाइट हाउस के अंदर चला जाता है और इसी के साथ ये मूवी यहाँ पर खत्म होती है। <clears throat> मजाक कर रहा था, ऐसा कुछ नहीं है, मूवी अभी बाकी है मेरे दोस्त। और अब बाहर फ्रेंड एक हड्डी से बना हुआ सिप उस क्रिएचर के एक बच्चे को दे देता है। वो बच्चा उस सिप को देख ही रहा होता है कि इतने में ग्रूनर उस पर फायर कर देता है, जिस वजह से वो बच्चा वहीं मारा जाता है। सारे क्रिएचर्स पानी के अंदर चले जाते हैं। फ्रेंड अंदर आके ग्रूनर से लड़ने लगता है। इन दोनों में बहुत लड़ाई होती है। एक पल ऐसा आता है कि जब ग्रूनर फ्रेंड को जान से मारने वाला होता है कि तभी फ्रेंड ग्रूनर का असली नाम लेता है और उसे कहता है कि तुम वही हो ना जो मुझसे एक साल पहले यहाँ मौसम की जांच करने आया था। तुम भी मेरी तरह एक वेदर ऑब्जर्वर थे। जो कहानी तुमने बताई थी उस आदमी के बारे में जिसे बीमारी थी और वो मारा गया था, वो तुम ही हो ना। ये सुनकर ग्रूनर घबरा जाता है क्योंकि वो नहीं चाहता था कि कभी किसी को उसकी असलियत पता चले, वरना उसे यहाँ से बाहर जाना पड़ता। उसका दिमाग अब काम नहीं कर रहा होता। वो लाइट हाउस के बाहर चला जाता है, जिसके बाद वो सारे क्रिएचर्स उस पर अटैक कर देते हैं और उसे मार देते हैं। और अब फ्रेंड यहाँ पर अकेला बच गया था। यहाँ पर उसे रहते रहते पूरे एक साल बीत जाते हैं और तभी वहाँ पर कुछ लोग और शिप कैप्टन आते हैं और उनके साथ एक और वेदर ऑब्जर्वर आया था जो कि अब फ्रेंड की जगह यहाँ पर अब काम करने वाला था। यहाँ पर फ्रेंड की हालत थोड़ी अजीब हो गई थी। उसके बाल और दाढ़ी थोड़ी ज्यादा बड़ी हो चुकी थी, जिसकी वजह से वो कैप्टन उसे नहीं पहचान पाता। उसे लगता है कि वो ग्रूनर है जो कि लाइट हाउस में रहा करता था। और फ्रेंड भी खामोश रहता है क्योंकि वो भी अब यहाँ से जाना नहीं चाहता था। कैप्टन जब फ्रेंड के बारे में उससे पूछते हैं तो वो उन्हें वही जवाब देता है जो उसे ग्रूनर ने दिया था कि उस लड़के को कोई बीमारी हो गई थी जिसकी वजह से वो मारा गया। फ्रेंड अब वैसा ही फील कर रहा था जैसा ग्रूनर किया करता था। वो अब यहाँ पर पीस से रहता था, उसे अब कोई यहाँ पर कुछ नहीं कहता था और उसे ये जिंदगी काफी अच्छी लग रही थी। और शिप कैप्टन कहते हैं कि यहाँ की तलाशी ली जाए और हम देखते हैं कि एनेरिस भागती हुई समुद्र के अंदर चली जाती है, जिससे यहाँ ये पता चलता है कि ये दोनों अब यहाँ साथ में रह रहे थे। इसी के साथ अब ये मूवी यहाँ पर खत्म होती है। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज वीडियो को एक लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो उसे सब्सक्राइब करें। मिलते हैं आपसे और भी ऐसे ही वीडियोस के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।